नमस्कार, PreetBiology यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग स्टडी करेंगे connective tissue के बारे में। Connective tissue के बारे में इससे पहले वाली वीडियो में भी हम लोगों ने animal tissue के बारे में पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि एक छोटा सा रिवीजन रहेगा, animal tissue के भी कितने टाइप्स थे? फोर टाइप्स थे, ठीक है। ये animal tissue के भी फोर टाइप्स किस बेसिस पे होते हैं कि उनका जो स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, डिफरेंट होता है, उनका पैटर्न डिफरेंट होता है, ठीक है, और उस हिसाब से फिर क्या होता है, उन टिश्यूज़ का फंक्शन भी डिफरेंट होता है। तो ये स्ट्रक्चर, पैटर्न और फंक्शन के हिसाब से जो है एनिमल टिश्यूज़ को फोर ग्रुप्स में डिवाइड किया गया था, जिसमें कि सबसे पहला क्या है, Epithelial Tissue है, और दूसरा कौन सा है, connective tissue है, और थर्ड कौन सा है, मस्कुलर टिश्यू है, और फोर्थ कौन सा है, न्यूरल टिश्यू है, ठीक है। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने पढ़ लिया है कि Epithelial Tissue क्या होती है। वो क्या होती है, एक तरह से वो बॉडी की क्या करती है, कवरिंग करती है, लाइनिंग करती है, ये जो टिश्यूज होती हैं एपिथेलियल। आज के हम लोग वीडियो में पढ़ेंगे connective tissue क्या होता है, ठीक है। Connective tissue जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि इनका काम क्या है, कनेक्शन का, मतलब ये ऑर्गन्स को और टिश्यूज़ को क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो इनमें भी कुछ खास पॉइंट्स हैं, इनके बारे में जान लीजिए कि सबसे पहले तो जो कॉम्प्लेक्स एनिमल्स की जो बॉडी होती है, कॉम्प्लेक्स एनिमल्स का मतलब वो एनिमल्स जो कि मल्टी सेलुलर है, ठीक है, उनमें जो है ये connective tissue most abundant होते हैं, सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, पहली बात। दूसरी बात, वो क्या होते हैं, वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, ठीक है। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है कि जो मैंने बताया कि ये क्या करते हैं, लिंकिंग का एंड सपोर्टिंग का काम करते हैं। किसको, जो बॉडी के ऑर्गन्स हैं, ठीक है, तो उनको जोड़ने का काम कौन करेगा, connective tissue करेंगे एक दूसरे के साथ में। उसके बाद जो connective tissue जो होता है वो आपको सॉफ्ट connective tissue से लेकर, ठीक है, टू specialized connective tissue मिलेंगे। आपको सॉफ्ट टिश्यू भी मिलेंगी और हार्ड टिश्यू भी मिलेंगी, जो कि क्या इंक्लूड है इसमें, उसमें है cartilage हो गया, ठीक है, Bone हो गया, उसके बाद क्या हो गया, adipose tissue हो गया, ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं। और Blood हो गया। अब इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट है वो ये है कि Blood को छोड़ के, ठीक है, Blood को छोड़ के एक्सेप्ट द Blood, बाकी जितने भी connective tissue हैं वो क्या करेंगे, वो कोई ना कोई fibres जो होते हैं वो सिक्रीट करते हैं, ठीक है, fibres ऑफ स्ट्रक्चरल प्रोटीन, जैसे कि कौन सी हो गई, कोलेजन हो गई, ठीक है, कोलेजन हो गई और इलास्टिन हो गई। तो ये जो connective tissue होते हैं, सिर्फ Blood को छोड़ के बाकी जितने भी connective tissue हैं, ठीक है, उन, उसमें जो स्ट्रक्चरल प्रोटीन होगी वो fibres को सिक्रीट करेगी। और वो कौन से fibres हुए, एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कोलेजन हो गया और इलास्टिन हो गया, ठीक है। उसके बाद ऐसे टिश्यूज़ की जो सेल होंगी वो सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन ही नहीं बल्कि बहुत सारे मॉडिफाइड क्या होंगे, मॉडिफाइड पॉलीसैकेराइड्स को भी सिक्रीट करेंगी, ठीक है, पॉलीसैकेराइड्स को भी सिक्रीट करेंगी। और ये जो है पॉलीसैकेराइड्स ये क्या करेगा, एक्यूमुलेट करेगा, ठीक है, बिटवीन सेल्स एंड fibres, ठीक है। और क्या करेगा, कैसा काम करेगा, एक्ट एज मैट्रिक्स, जिसको कि क्या बोलते हैं, ग्राउंड सब्सटेंस होता है सेल का, क्या होता है, ग्राउंड सब्सटेंस होता है। सपोज कि ये कोई सेल है, ठीक है, सेल नहीं मान लीजिए कोई टिश्यू है ये, ठीक है, उसमें क्या होंगी, बहुत तरह की सेल्स होंगी, बहुत तरह की सेल्स होंगी करके, और बहुत तरह के उसमें क्या होंगे, fibres होंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे करके fibres होंगे। तो ग्राउंड टिश्यू क्या हो गया, ये हो गया। तो ये ग्राउंड टिश्यू जिसको कि हम, अरे ग्राउंड सब्सटेंस ये हो गया, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मैट्रिक्स बोलते हैं। तो इस मैट्रिक्स में क्या प्रेजेंट होंगे, पॉलीसैकेराइड्स भी प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए जो कि NCERT के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अब हम लोग पढ़ेंगे कि कनेक्टिव टिश्यूज़ के भी कितने टाइप होते हैं। तो connective tissue के कितने टाइप्स होते हैं, ये मेनली थ्री टाइप्स के होते हैं, ठीक है। जो सबसे पहला जो टाइप होगा वो कौन सा होगा, loose connective tissue, ठीक है। जो दूसरा कौन सा होगा वो होगा dense connective tissue. जो थर्ड टाइप है वो कौन सा है? Specialized connective tissue. तो connective tissue भी थ्री टाइप्स के होते हैं, ठीक है। तो connective tissue में अब इसके नाम में और इसके नाम में तो आपको ऐसे ही फ़र्क समझ में आ रहा होगा कि जो लूज कनेक्टिव, देखिए connective tissue में क्या होते हैं, fibres होते हैं। तो जब fibres जो होंगे, ठीक है, इन टिश्यूज़ के जो सेल होंगे उनमें क्या होंगे, इन टिश्यूज़ में fibres होंगे। अब वो जो fibres अगर लूजली अरेंज्ड हैं टिश्यू में, ठीक है, तो उसको loose connective tissue बोलेंगे। और अगर वो थोड़े कॉम्पैक्टली अरेंज्ड हैं, कौन, fibres की बात कर रहे हैं, तो वो इस कैटेगरी में आ जाएंगे, dense connective tissue में आ जाएंगे। तो क्या पॉइंट है पहला कि ये जो fibres होंगे वो क्या होंगे, इसमें लूजली, ठीक है, अरेंज्ड होंगे, और जबकि इसमें क्या होंगे, कॉम्पैक्टली जो होंगे वो क्या होंगे, अरेंज्ड होंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है कि इसके एग्जाम्पल्स की अगर बात करें, हम लोग दो एग्जाम्पल लेंगे loose connective tissue के। एक जो एग्जाम्पल है वो कौन सा होता है, एग्जाम्पल्स की बात करते हैं अब, तो होगा areolar tissue, ठीक है। और दूसरा कौन सा लेंगे, एक और एग्जाम्पल कौन सा लेंगे, adipose tissue, adipose tissue. अब ये areolar tissue कौन से होते हैं, ये दोनों ही टिश्यूज जो हैं ये क्या होते हैं, स्किन के बीनीथ ही प्रेजेंट होते हैं, मींस मतलब नीचे में प्रेजेंट होते हैं स्किन के, ठीक है। लेकिन अब एल्यूरल में क्या खास बात होती है, areolar tissue क्या करते हैं, ये सपोर्ट करेंगे, ठीक है, ये सपोर्ट करेंगे टू the epithelium. तो ये स्किन के बीनीथ में तो प्रेजेंट होते ही हैं, तो सबसे बाहर क्या होते हैं, एपिथेलियम होती है, तो उसको ये क्या करेंगे, सपोर्ट करेंगे। साथ ही साथ इनके पास क्या होता है, it contains, ऐसी टिश्यूज़ के पास क्या होती हैं, ऐसी टिश्यूज़ के पास होंगी क्या, इनके पास होगा मास्ट सेल्स होंगी, ठीक है, इनके पास होगा फाइब्रोब्लास्ट होगा, ठीक है, और इनके पास मैक्रोफाज होगा। तो इस तरह का, जैसे मान लीजिए ये सेल का ऐसे स्ट्रक्चर है, तो इसी में ये क्या होंगी, मास्ट सेल हो गई, ये फाइब्रोब्लास्ट वाली सेल हो गई, ठीक, और मैक्रोफाज प्रेजेंट है। इस तरीके से ये सपोज किए क्या है, areolar tissue है और इसमें इस टिश्यूज़ में ये सारी सेल्स प्रेजेंट होंगी, मास्ट सेल, फाइब्रोब्लास्ट और मैक्रोफाज प्रेजेंट होगा, ठीक है। उसके बाद adipose tissue की क्या खास बात है जो areolar tissue से अलग करती हैं, तो इसमें खास बात क्या करती हैं, ये स्टोरेज का काम करती हैं। क्या करती हैं, स्टोर करती हैं। होगा एक्सेस न्यूट्रिएंट होगा वो adipose tissue की जो सेल होती हैं उसमें जाके वो एक्सेस न्यूट्रिएंट पहले फैट में कन्वर्ट होके स्टोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो हम लोगों ने अभी पढ़ा हाल फिलहाल, तो ये पढ़ा हम लोगों ने loose connective tissue के बारे में, ठीक है। उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं dense connective tissue के बारे में। देखिए इसमें भी हम लोग क्या पढ़ेंगे, दो इसमें ग्रुप में इसको भी डिवाइड किया गया है। जो सबसे पहला है उसको बोलते हैं डेंस रेगुलर टिश्यू, ठीक है, और दूसरा कौन सा है, डेंस इर्रेगुलर टिश्यू है, ठीक। ये दोनों किस आधार पर डिवाइड किए गए हैं, जो ओरिएंटेशन है, ओरिएंटेशन जो है fibres का, ठीक है, fibres का ओरिएंटेशन सेल टिश्यू में कैसा है, ठीक है, किस पैटर्न में वो प्रेजेंट है, उसके आधार पे दो डिवाइड किया गया है, दो पार्ट्स में, दो ग्रुप में dense connective tissue को। एक जो है वो डेंस रेगुलर टिश्यू है और दूसरा डेंस इरेगुलर टिश्यू। रेगुलर से ही समझ में आ रहा है कि इसमें जो जैसे कोलेजन fibres जो होंगे वो क्या होंगे, उस टिश्यू में बाकी और भी जो बंडल्स होंगे fibres के, उसके ये पैरेलल में अरेंज होंगे, तो एक पैटर्न बनाएंगे। सपोज ये क्या है, एक टिश्यू है, ठीक है, तो ये जो कोलेजन होंगे ये इस तरीके से जो है एक पैटर्न में सीधे सीधे पैरेलल में, मतलब कि ये और भी जो fibres हैं इनके ये पैरेलल में अरेंज होंगे, ठीक है। जबकि डेंस इरेगुलर में क्या होगा कि इसमें जो कोलेजन फाइबर होंगे वो इरेगुलर होंगे, उनका पैटर्न डिफरेंट होगा। जैसे मान लीजिए fibres ऐसे ऐसे करके बाकी सारे fibres हैं, तो कोलेजन फाइबर कोई ऐसे प्रेजेंट होगा, तो कोई ऐसे प्रेजेंट होगा, ठीक है, तो कोई ऐसे प्रेजेंट होगा, या कोई इस बीच में हो जाएगा। मतलब एक पैटर्न में इनका पैटर्न अलग है, ये ऐसे पैरेलल है बाकी सारे fibres से, जबकि ये पैरेलल नहीं है, ठीक है। ये कुछ ऐसे हैं, कुछ इधर की तरफ हैं, कुछ नीचे हैं, कुछ ऊपर हैं, इस तरह से रहेंगे, इसीलिए इसका नाम हो गया है इर्रेगुलर टिश्यू, डेंस इर्रेगुलर। अब उसके बाद डेंस रेगुलर टिश्यू में भी दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या होते हैं, जो है कि जैसे टेंडन, टेंडन है, नाम आपने सुना होगा। टेंडन का का, काम क्या होता है, जो सॉफ्ट मसल्स होती हैं उनको क्या करता है, बोन से कौन जोड़ता है, टेंडन, ठीक है। जबकि बोन टू बोन को कौन कनेक्ट करता है, लिगामेंट। बोन टू बोन को कौन सा connective tissue कनेक्ट करता है, लिगामेंट। तो ये जो है किसके एग्जाम्पल है, डेंस रेगुलर टिश्यूज के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। Third type, third type connective tissue के हम लोग अब पढ़ेंगे स्पेशलाइज्ड, specialized connective tissue के बारे में, ठीक है। टिश्यू इनमें जो है हम लोग मेनली किसके बारे में पढ़ेंगे, एग्जाम्पल जो है वो है कार्टी, cartilage के बारे में पढ़ेंगे, बोन के बारे में पढ़ेंगे और किसके बारे में पढ़ेंगे, Blood के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं cartilage के बारे में। Cartilage के बारे में cartilage connective tissue में क्या होता है, इनमें जो इंटरसेलुलर जो मटेरियल होता है, ठीक है, उसमें वो क्या होंगे, वो सॉलिड होंगे और क्या होंगे, प्लाईएबल होंगे, ठीक है। प्लाईएबल सॉलिड होंगे तो समझ में आ रहा है सॉलिड होंगे, प्लाईएबल मतलब वो क्या होंगे, कुछ प्रेशर आएगा भी तो वो उसको रेसिस्ट कर जाएंगे इनकी वजह से, ठीक है, इनकी इस प्रॉपर्टी के वजह से, एंड रेसिस्ट कंप्रेशन, ठीक है। अगर बाहर से अगर ज़रा सा भी जोर लगेगा इन टिश्यूज़ पे, ये तो ब्रेक डाउन हो जाती हैं, लेकिन अपने इन प्रॉपर्टीज़ की वजह से इन पे कंप्रेशन का भी कोई असर नहीं करता है, उसके प्रति भी इनकी क्या एक प्रतिरोधक क्षमता होती है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि cartilage में एक तरह की, इन टिश्यूज़ में एक तरह की सेल होती है, उसको बोलते हैं कॉन्ड्रोसाइट्स बोलते हैं, ठीक है, कॉन्ड्रोसाइट्स। ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, मैट्रिक्स में कुछ स्मॉल कैविटीज़ होती हैं, वहाँ ये कॉन्ड्रोसाइट क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसके बाद इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि cartilage जो वर्टिब्रेट के जो एम्ब्रियो होते हैं, ठीक है, उस समय तो ये cartilage ही रहता है, बाद में जब एडल्ट हो जाता है वर्टिब्रेट का एम्ब्रियो तो वो बोन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है।
Bone में कन्वर्ट हो जाता है। ये किसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद cartilage connective tissue के एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं, कहाँ नोज़ के टिप पे प्रेजेंट होते हैं और ईयर के जॉइंट्स आउटर जो ईयर है वहाँ प्रेजेंट होते हैं, लिम्स में होते हैं एडल्ट के जो हैंड है, ठीक है, और लेग है, और ये प्रेजेंट होंगे जो वर्टिबल, वर्टिब्रल कॉलम के जो एडजेसेंट बोन होती हैं वहाँ ये प्रेजेंट होते हैं। तो इतना कुछ था cartilage के बारे में। अब हम लोग यहाँ स्टडी करेंगे Bone के बारे में। अब हम लोग पढ़ेंगे Bone के बारे में। Bone क्या होता है? Bone, Bone के पास क्या होता है, एक हार्ड और नॉन प्लाइएबल ग्राउंड सब्सटेंस होता है, ग्राउंड सब्सटेंस होता है, मतलब ये लचीले नहीं होंगे। और वो किस में रिच होंगे? रिच इन कैल्शियम सॉल्ट्स में रिच होंगे एंड में एंड कोलेजन fibres में, जिसकी वजह से ये Bone क्या होती हैं, बहुत ही ज़्यादा मजबूत होती हैं। और ये जितने भी बॉडी के जो ऑर्गन्स हैं उनको क्या करती हैं, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। और उसके बाद है यही Bone जो है ये बॉडी का एक स्ट्रक्चरल फ्रेम भी तैयार करती हैं। जैसे ये यहाँ पे एक Bone है तो ये एक स्ट्रक्चरल फ्रेम हो गया, इस तरह की Bone है तो लेग में जैसी है तो उस तरह का एक बॉडी का एक स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल फ्रेम हो गया, तो बॉडी को एक स्ट्रक्चरल फ्रेम देती हैं, ठीक है। तो कहीं कहीं क्या है, जो Bone मैरो जो कि Bone में होता है वहाँ पे Blood सेल का फॉर्मेशन होता है, वो साइट होता है, ठीक है। और उसके बाद ये जो बोन्स होती हैं ये मसल्स के साथ, स्केलेटन मसल्स के साथ जुड़ के क्या करती हैं, एक पूरी बॉडी को सपोर्ट करती हैं, ठीक है। और मूवमेंट के लिए भी यही Bone रिस्पॉन्सिबल होती हैं जब ये मसल्स के साथ मिलती हैं तो, ठीक। Bone सेल्स का नाम क्या होता है, ऑस्टियोसाइट्स, ठीक है। ये कहाँ प्रेजेंट होती हैं, क्या है, Bone सेल्स होती हैं और ये प्रेजेंट होती हैं एक स्पेस में, उस स्पेस को बोलते हैं लैक्यूना बोलते हैं, ठीक है। तो इतनी बातें समझ में आ गई। ओवरऑल इतना ही समझना आपको ज़्यादा ज़रूरी है कि Bone हार्ड होता है और ये स्ट्रेंथ देता है, बॉडी को सपोर्ट करता है, स्ट्रक्चरल फ्रेम देता है, ठीक है। यही सारे इसमें पॉइंट्स हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग स्टडी करेंगे Blood के बारे में।
Blood भी क्या है, सुन के अजीब लगता है, Blood भी एक क्या है, connective tissue है, ठीक है। इसके पास क्या होता है, इसके पास होता है प्लाज्मा होता है, इसके पास आरबीसी होती है, रेड Blood सेल्स होती हैं, वाइट Blood सेल्स होती हैं, प्लेटलेट्स होते हैं, ठीक है, प्लेटलेट्स होते हैं, इतनी सारी चीज़ें होती हैं। Blood क्या होता है, वो क्या होता है, मेन सर्कुलेटिंग फ्लूइड होता है, जो कि अपने साथ साथ कई सारे फ्लूइड के ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, ठीक है। और इसमें सिर्फ NCERT में दो ही पॉइंट दिया हुआ है। होप कि ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे मस्कुलर टिश्यू के बारे में और न्यूरल टिश्यू के बारे में एक ही साथ में, ठीक है। अगर कोई क्वेश्चन ना समझ में आए तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर पूछें। जिस भी टॉपिक पे आप पढ़ना चाहते हैं मुझसे, वहाँ पे आप सजेशन ज़रूर दें। Okay, bye bye.